नमस्कार आप दीखने मीडिया हच्चर मैं हूँ आपके साथ पूजोयादव गाज़बाद में इस बार कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद फिर से गाज़बाद पुलिस निशाने पर आ गई या यूँ कहली जी की सवालों के घेरे में आकर खड़ी हो गई दरसल गुरुबार को कथित तौर पर गउ तसकरी के मामले में पुलिस ने चाप पेमारी की और वहाँ पर एंकाउंटर के दौरान में साथ अपराधियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया यहाँ चोकाने वाली एक बात है जिस पर सब को संधे हो रहा है अब आप तैक कीजेगा कि यह तफाकन ऐसा हुआ या फिर कुछ मामला अलग है आई आपको पूरा मामला बताते हैं दरसल जिन आरोपियों को पकड़ा गया मौकाई बारदात से उन तमाम आरोपियों के घुटने के नीचे गोली लगी है पुलिस का कहना यह है कि इन्होंने हमारे उपर हमला किया कई राउन फायर किये जिसके जवाब में हमने भी कई राउन फायर किये और इनके घुटनों में गोली लगी है घुटनों के बिल्कुल नीचे और यह इत्तफाक क्या हो सता है कि सातों के सातों आरुपों को बिल्कुल गुटने के नीचे ही गोली लगी है जिसके बाद से कई सवाल उठने शुरू हो गए लेकिन ये पूरा वाक्या आपको बताती है तरसल पोलिस को एक सूचना मिली जिसमें उनको ये इतला किया गया कि एक जो गोदाम है उस गोदाम म बिल्कुल वैसी ही थी एसा पोलिस के दूआरा जानकाई दी गई है जिसके बाद जब पूलिस वहां पर पहुंशती है तो उन अपरादियों ने पूलिस के ऊपर ही कई राउंड फायर करने शुरू कर दिये कई राउंड फायर के बाद जवाब दिया गया उनके साथ पूरे मामला गौतस करी का था जिसके बाद में ऐसा हुआ लेकिन सवाल तब उठे जब साथों कि साथों अपराधियों के बिल्कुल घुटने के नीचे गोरी लगे जिसके बाद सवार उठने शुरू हो गए खैर इससे इतर आपको बता दी कि दो आरोपी अब भागने में क कि भी लगातार तलाश पुलिस कर रही है और बहुत ही जल्द पुलिस का दावा है कि उन आरोप्रों को भी गिरफदार कर लिया जाएगा लेकिन ये पूरा का पूरे मामला गुरुवार का है